ट्रेनिंग ड्रिल प्रैक्टिस करने के बाद का पहला मैच है ये। अब देखो जिन बंदों के पास लो एंड डिवाइस होता है ना भाई, उनका कुछ नहीं होता, तो उनके पास स्किल होती है, ठीक है, और स्किल के दम पे वो एक गोल्ड लेवल प्लेयर बन सकती है। मेरा मानना ये है भाई, अगर आप मतलब अपने डे की शुरुआत इन वाली ट्रेनिंग ड्रिल से करोगे ना, तो गेम प्ले नेक्स्ट लेवल हो जाएगा। हेड हेड आप बंदों के साथ खेलोगे, ग्रिप भी सेट हो जाएगी, मतलब सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ में आपको एंड में एक बोनस टिप भी देने वाला हूँ। बाकी मैं आपको इस वीडियो में पांच पॉइंट देने वाला हूँ। चौथा पॉइंट है ना भाई मेरा फेवरेट है, और एवरी यूट्यूबर जो भी कॉम्पी प्लेयर वगैरह खेलते हैं ना, सब इस वाले पॉइंट को फॉलो करते हैं। अगर आप लोग करोगे ना, आपका गेम प्ले भी नेक्स्ट लेवल हो जाएगा, ठीक है। मैं आपको एक्सपीरियंस के साथ भाई एग्जांपल भी देने वाला हूं, तो वीडियो को एक लाइक कर देना और वीडियो को स्किप करने का बिल्कुल भी मत सोचना, क्योंकि चार पांच मिनट जो आप इस वीडियो में दोगे ना और आप तीन चार घंटे गेम खेलते हो, तो उन तीन चार घंटों को सुधार देगा ये चार पांच मिनट। तो भाई वो आपके ऊपर, आप स्किप करते हो कि नहीं। तो पहले पॉइंट पे चलते हैं। अभी देखो जब भी मैं अपने दिन की शुरुआत करता हूं ना, तो सबसे पहले मैं ये वाली ड्रिल जरूर करता हूं। देखो आप जो फोन को होल्ड करते हो ना, उसको अपने फोन को होल्ड टाइटली करना चाहिए। अगर आप अपने फोन को टाइट होल्ड करोगे तो आपका क्रोशियर और आपका एम है ना स्टेबल हो जाएगा, ठीक है। लेकिन इससे पहले जरूरी है कि अपने फोन को टाइट होल्ड कैसे करोगे, तो ये वाली ड्रिल अगर आप करते हो ना, सबसे पहले आपको यही ड्रिल करनी है और कोई भी ड्रिल आपको नहीं करनी है। अगर आप मतलब फोन को सही से नहीं पकड़ोगे तो आपकी सभी की सभी ड्रिल वेस्ट जाएगी, ठीक है। पहले ये वाली ड्रिल मतलब इतना महत्व देती है, तो करना कुछ नहीं है, सिंपल स्कोपिंग में इन चारों बोट्स को ना ऐसे बिल्कुल फास्ट करना है, ठीक है। फास्ट एम करना। अगर आप एक नॉन जायरो प्लेयर हो तभी आप कर सकते हो। नॉन जायरो प्लेयर को कभी भी अपने फोन को टाइट होल्ड नहीं करना चाहिए, नॉर्मल कंफर्ट जोन में पकड़ो, ठीक है। ऐसे करोगे ना, सिंपल आपका फोन का जो ग्रिप है ना वो बिल्कुल टाइट हो जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूं, देखो यहाँ पे। और अपने फोन को पकड़ने का तरीका आपका बेस्ट होना चाहिए। आप लोग देख सकते हो मैंने अपने फोन को कैसे पकड़ रखा है। अब मेरी फोन की ग्रिप है ना बिल्कुल टाइट हो चुकी है मेरे हाथों के बीच में। तो ये वाली ग्रिप है ना जब तक नहीं छोड़नी है जब तक कि आपका ट्रेनिंग का जो प्रैक्टिस है वो कंप्लीट ना हो जाए। उसके बाद आपको ऊपर आ जाना। और ये मैंने जायरो वाली वीडियो में बोला था कि आपको ये वाली ड्रिल करनी है। इस वाली ड्रिल के आपको मल्टीपल फायदे मिलने वाले हैं। सिंपल आपको करना कुछ नहीं, यहाँ पे तीन दरवाजे आपको दिख रहे हैं, तीनों दरवाजों पे आपको एम करना, वो भी एकेएम से। अगर आप एकेएम से एम करोगे ना तो आपकी ग्रिप और भी ज्यादा टाइट हो जाएगी और आपका रिकॉल कंट्रोल होना भी स्टार्ट हो जाएगा। और इस ड्रिल का सबसे बड़ा फायदा ये है भाई, देखो जब भी हम सुबह उठते हैं ना तो हम अपनी सेंसी पे हाथ सेट करना होता है, ठीक है। देखो वैसे तो हम एवरीडे एक ही सेंसी पे खेलते हैं, फिर भी उसी सेंसी को थोड़ा सा एवरीडे ग्राइंड कर लेते हैं ना, तो वो सेंसी हमारे मसल्स मेमोरी में बैठ जाएगा। हमें अपने फोन को कितना टिल्ट करना है, फिर एक नॉन जायरो प्लेयर है तो कितना अंगूठे को रब करना है। सिंपल अगर आप ये वाली ड्रिल करोगे तो आपके माइंड में सेंसी बैठ जाएगी, यहाँ पे एम करने के लिए फोन को कितना टिल्ट करना है, ठीक है। बाकी आप कितने भी क्लो पे खेलते हो, मतलब आप five finger, three finger, two finger कुछ भी खेलते हो, मैंने उसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है कि आपको अपने फोन को कैसे पकड़ना चाहिए, तो वो वाली वीडियो आप इसके बाद देख लेना, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, ठीक है। अभी चलते भाई दूसरे पॉइंट पर, और मेरा चौथा पॉइंट फेवरेट है, तो वो आपको जरूर से जरूर देखना है, ठीक है। अब हिप फायर भाई पूरे गेम को चलाता है, अगर आपका हिप फायर तगड़ा नहीं है तो आप कुछ नहीं कर सकते, इसलिए मैं ये वाली ड्रिल ऐड कर रहा हूं। बट मैंने ये मतलब वैसे तो बता रखी है, फिर भी कुछ बंदे मेरे को बोल रहे थे मेरे को हैंड कैम में सीखना है, ठीक है। तो सिंपल आपको करना कुछ नहीं है, यहाँ पे एक गोली उस बोट को मारना है और अंदर की तरफ आना है, और एक में से जो पहली गोली निकलेगी वो हेड लगनी चाहिए। ये ड्रिल आपको ग्रिप वाली ड्रिल करने के बाद करना, अगर आप उसके बाद करोगे तो आपके हेडशॉट लगने वाले हैं, और वो कैसे लगेगा आप एग्जाम्पल भी देख लो।
अब आप लोगों ने यहाँ पे एक चीज नोट की कि नहीं मेरे को नहीं पता, बहुत सारे यूट्यूबर ऐसे करते हैं जैसे फोर फिंगर खेलते हैं और साथ में थंब भी खेलते हैं, ठीक है। मतलब फोर फिंगर में थंब कंबाइंड करके खेलते हैं, CLOSE RANGE में थंब खेलते हैं, लॉन्ग रेंज में फोर फिंगर खेलते हैं। यही चीज उस वाले हैंड कैम में थी, आप लोग नोट करना दोबारा से जाके पीछे। अगर आप लोग चाहते हो कि मैं इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊं, जैसे हम मतलब मिक्स करके कंट्रोल्स में खेल सकते हैं, हम भी खेलेंगे साथ में फोर फिंगर भी खेलेंगे, फिर थ्री फिंगर थंब या फिर फाइव फिंगर और थंब, ठीक है। तो अगर आप ऐसा चाहते हो तो मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर से बता देना। अभी नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं जो कि मेरा फेवरेट पॉइंट अभी आने वाला है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि आप सबसे पहले मिस्टेक क्या करते हो। तो आपको कुछ भी करना है, मतलब सबसे पहले आपको ट्रेनिंग ड्रिल करना ही करना है, प्रैक्टिस, क्योंकि प्रैक्टिस मेक परफेक्ट आप लोगों ने सुना होगा। बहुत सारे बंदे हमेशा एक गलती करते हैं, वो क्या करते हैं, सीधा मैच में जाते हैं, क्लासिक खेलते हैं, फिर टीडीएम खेलते हैं, किसी बंदे के साथ वन वन लेते हैं। आपको ये चीजें नहीं करनी है। सिंपल आपको सबसे पहले आपको मसल्स में बैठाना है कि मेरे को कैसे ये वाली चीज जो आपकी वीक है ना उस पर काम करना है। तो आपको ट्रेनिंग ग्राउंड में जाना है। देखो सभी बटन का यूज तो हम हिप फायर देने में या फिर ग्रिप को टाइट करने में नहीं कर सकते, तो मैंने इसलिए ये वाली ड्रिल डाली है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे वार्म अप करना है। वार्म अप से मैं आपको कोई टारगेट नहीं दे रहा हूं कि आपको इस वाले टारगेट पे एम करना है। आपको सिंपल आपकी स्क्रीन पे जितने भी बटन होते हैं ना, jump, crouch, prone, scope, jiggle वगैरह जो भी आपका होता है, ठीक है, टीपीपी, एफपीपी, सब कुछ आपको यहाँ पे करना है। जैसे कि आप लोग बैकग्राउंड में देख सकते हो, ऐसे में एक टारगेट से दूसरे टारगेट पे अचानक से एफपीपी, टीपीपी वगैरह लगा के बिल्कुल आपको रिफ्लेक्स दिखाने हैं। सिंपल है, ठीक है। सिंपल यहाँ पे रिफ्लेक्स दिखाने से ऐसा कुछ नहीं है कि आपकी एक्यूरेसी या फिर रिफ्लेक्स इंप्रूव हो जाएंगे। आपका जो वार्म अप हो जाएगा कि एवरी बटन कहाँ पे आपकी मसल्स मेमोरी में बैठ जाएगा और साथ में आपको अपनी सेंस के साथ भी थोड़ा फ्रेंडली हो जाओगे, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको ये वाली ट्रिक बता रहा हूं, तो आप ऐसा फॉलो करो। तो आप कभी भी है ना ऐसे इंटेंस सिचुएशन में या फिर कहीं पे भी जो आपको बटन पे टैप करना ना, उसी बटन पे टैप करोगे, कभी भी मतलब हड़बड़ी में आप मतलब यहाँ पे इंटेंस सिचुएशन में अटकोगे नहीं, ठीक है। तो वो सब चीजें आपकी दूर हो जाएगी ये वाले ड्रिल करने से। अभी चलते हैं मेरी फेवरेट ड्रिल पे, जो भाई मतलब मैंने देखी है यूट्यूबर्स के लाइव स्ट्रीम पे, जो मैं फॉलो करता हूँ, लिटरली बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। तो भाई उससे पहले वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे हो तो सब्सक्राइब कर देना, हम सिक्सटी के सब्सक्राइबर्स के बहुत ही ज्यादा करीब है। देखो वैसे तो कॉम्पी प्लेयर्स या फिर टी वन प्लेयर्स है ना, कभी भी ऐसे आपको ड्रिल्स बताते नहीं है, बट आप भी देखोगे ना रिच पे उनका एम है ना बहुत ही तगड़ा होता है। तो सिंपल आपको क्या करना है, ट्रेनिंग ड्रिल में इस वाले रिच पे आना है, यहाँ पे एक दो सेकंड के लिए ऊपर जाना है और सामने वाले मतलब कोई भी टारगेट चूज कर सकते हो, ठीक है। फिर टारगेट चूज करो और एकेएम ले लेना, ठीक है, और चूज करके फटाफट से उस पर एकेएम से दो तीन गोली मारनी है, फिर कवर के अंदर आना है। आप कैसे भी कर सकते हो, मतलब स्कोपिन में कर सकते हो, ठीक है, स्कोपिन में करना है, एडीएस में करना है, तो भाई आप पीक भी दे सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। और अगर आपका परफेक्ट हो गया ना तो कुछ ऐसा आपका लगेगा, देखना। और इसी पॉइंट में दूसरा पॉइंट है भाई जिगल, ठीक है। आप लोगों ने बंदों को देखा होगा बहुत बार क्या करते हैं, रिच पे ना बहुत ही तगड़ा और कैड़ा जिगल देता है, जिसको ट्रेस करना ना बहुत ही मुश्किल होता है, ठीक है। सिंपल करना क्या है, यहाँ पे सामने की तरफ आप कोई भी टारगेट ले सकते हो, जैसे मैं आपको वुडन वाला फट्टा ले रहा हूं, फिर पीछे की तरफ आपको कोई एंगल दिखेगा, जैसे आप ये वाला एंगल सामने दिख रहा है ना, पास जाके दिखा देता हूं भाई आप लोगों को, ठीक है। पे आना है और ये सामने जो एंगल है ना जिसपे मेरा क्रोशियर है, ये वाला एंगल, ठीक है, आपको ना एम करना है और लॉन्ग जिगर आपको इस वाले रिच पे देना, बिल्कुल नीचे जाना, ऊपर जाना है, आपका क्रोसर यहाँ पे स्टेबल होना चाहिए। अगर आप ये एक या दो मिनट भी करोगे ना मतलब गेम खेलने से पहले, तो आपका एम तगड़ा हो जाएगा। अभी हम स्प्रेज पे आते हैं, ठीक है। बहुत सारे बंदों के ना स्प्रेज टट्टी होते हैं एडीएस में, चाहे वो क्रोशियर से करो कुछ भी करो, ठीक है। अभी आपको बंदों को गाड़ी से उतारना होता तो मैं सिंपल यहाँ पे देता हूँ, सामने की तरफ आपको देखो बहुत सारे बंदों का अलग अलग तरीका है भाई स्प्रेज देने का, कहीं कहीं पे प्रैक्टिस करते हैं तो मैं यहाँ पे करता हूँ। सिंपल मेरे से बंदे पूछ रहे थे कि गाड़ियों से बंदे उतारने के लिए कहाँ पे प्रैक्टिस करें, और आप मतलब नोट कर सकते हो बैकग्राउंड में कि कैसे आपको जायरो को यूज करना है। बट आप लोग मेरे को बताना कि मेरे को जायरो के ऊपर एक और डेडिकेटेड वीडियो बनाना चाहिए कि नहीं, कि मतलब कैसे डीप मतलब बताऊं कि मैं जायरो के, बट देखो वैसे तो नॉर्मल जायरो यूज करने के लिए मैंने उसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो ये वाला बना रखा है, बट फिर भी थोड़ा सा डीप, ठीक है, मतलब बताऊं उसके ऊपर कि कैसे हम थोड़ा सा और ज्यादा मतलब डीपली समझ सकते हैं, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सामने बहुत सारे टारगेट दिखेंगे, या फिर आप यहाँ पे आ जाना तो सामने पवन चक्की दिखेगी, ठीक है। आप सिक्स एक्स लगाना, फोर एक्स लगाना, जो भी आपका मन है वो लगाओ। और इन पवन चक्कियों का जो सेंटर है ना, वहां पे आपको मतलब बिल्कुल लेजर स्प्रे देना, ठीक है। ट्राई करना लेजर स्प्रे देने का। जायरो प्लेयर तो जायरो से, नॉन जायरो प्लेयर तो भाई अंगूठे को रब करो, कैसे भी करो, पांच छह पवन चक्कियां दिखेंगी, बिल्कुल सेंटर में स्प्रे दो, ठीक है। पहले आप बिल्कुल सिक्स एक्स पे दे सकते हो, फुल सिक्स एक्स पे, फिर थ्री एक्स बना लो भाई, ठीक है। मैं तो थ्री एक्स पे दे रहा हूँ, बट आप इतना आपको सही लगे, कंफर्टेबल लगे वैसे दे सकते हो, ठीक है। बाकी पता नहीं आप लोगों ने नोट किया कि नहीं, मैं पूरा जो गेम प्ले है ना, पूरा वीडियो है वो मतलब पूरा हैंड कैम है, तो बहुत सारे बंदे मैं बोल रहा हूँ वो नोट कर रहे हैं, तो मैं बोलूंगा कि एक बार दोबारा से वीडियो को देखना और वीडियो का वॉइस को बंद कर देना, उसके बाद नोट करना कि मैं कैसे खेल रहा हूँ। इससे क्या होगा कि आप मेरे खेलने का तरीका या फिर गेम सेंस को कॉपी कर सकते हो कि कैसे फोन को पकड़ना होता है, कैसे टिल्ट करना होता है। मतलब सीखने वाले बंदे तो भाई कहीं से भी सीखते हैं, ठीक है। ये मैं चीज बोलना चाह रहा हूँ यहाँ पे। अभी टाइम आ चुका है बोनस टिप का, क्योंकि बहुत सारे बंदे बोनस टिप के लिए वेट कर रहे हैं। अभी आप सबको पता है कि भाई सर्दी का सीजन है, तो सर्दी के सीजन में क्या होता है कि ऑटोमेटिक है ना आपके हाथों में कपकपी आती है। कपकपी आने की वजह से है ना ऑटोमेटिक आपका स्क्रीन शेक होता है। आपको कभी भी है ना कपकपी के चक्कर में ज्यादा स्क्रीन शेक नहीं करना। अगर आप ज्यादा स्क्रीन शेक करोगे आपका एम खराब हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले भाई चूल्हे के सामने अपने हाथों को सेक लिया करो, उसके बाद रजाई के अंदर बैठ के आराम से रूम बंद करके खेलो, ठीक है। और अगर ज्यादा स्क्रीन शेक होगा तो आपके साथ भी कुछ ऐसा ही होगा।